छुड़ाने की कोशिश मत करिए। और नहीं, अरे तू घेर चौकी में घेर।
हम बजरंग दल के जीते हैं।
देखिए, वापिस छोड़ने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता। जो गाय को काटेगा उसे इसी प्रकार से घर के अंदर से खींच के बाहर निकाला जाएगा।
मेवात से कुछ दिन पहले सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल हुआ। वीडियो बताया जा रहा है 22 अप्रैल को कुछ लोगों ने मेवात के अंदर कुछ गौ तस्करों को पकड़कर निकाला घर के अंदर से। इस वीडियो को वायरल किया गया। वहीं अब इस पर बवाल शुरू हो
आप पकड़े रंगे हाथ। छुड़ाने की कोशिश मत करिए। और नहीं, अरे तू घेर चौकी में घेर, है ना चौकी में घेर। हाँ वो कड़ी गाय पड़ी, ज्यादा मत बोलो, दूर वालो।
गया। जहां बीते दिनों हमने देखा कल कि किस तरह से मेवात शेखपुर और नूह के विधायक पहुंचे डीसी ऑफिस, मेवात नूह के डीसी ऑफिस पहुंचे और वहां उन्होंने हंगामा मचाया और कहा कि इस तरह के लोग जो गौ तस्करी को रोकने के नाम पर और गौ रक्षा और बजरंग दल के लोग अपने आप को कहते हैं, इन्हें हम छोड़ेंगे नहीं अगर ऐसी हरकत दोबारा उन्होंने मेवात में की। इस तरह की बात उन्होंने अपने इस वीडियो में साफ कहते हुए नजर आए। वहीं इसके बाद अब बवाल देखने को मिला गुरुग्राम में, जहां पहुंचे बजरंग दल और गौ रक्षक दल के लोग गुरुग्राम डीसी के ऑफिस और वहां मचा बवाल। क्या रहा पूरा मामला वहां आपको बताने वाले हैं इस वीडियो के दौरान। नमस्कार, स्वागत है आपका the hind warrior news में, जहां हम उठाते हैं आपकी आवाज़ सच के साथ। मैं प्रगति पांडे लेकर आ गए हैं आपके सामने गुरुग्राम की खबर। आप सभी को पता है कि किस तरह से मेवात नूह के विधायक ने साफ साफ धमकी भरे शब्दों में कहा, यदि अगर अब कोई भी गौ रक्षक या बजरंग दल के नाम पर मेवात में घुसकर और मेवात के लोगों को इस तरह से घसीट कर लेकर जाएगा तो हम उन्हें बता देंगे कि हम मेवाती क्या हैं। और साथ ही इल्ज़ाम लगाया कि इस तरह के लोग मेवात के जो हिंदू और मुस्लिम भाईचारा को बिगाड़ना चाहते हैं, इन्हें हम बिल्कुल ऐसी हरकत नहीं करने देंगे। और साथ ही कहा उन्होंने कि इस तरह के शरारती तत्व को आखिर प्रशासन ने इतनी छूट क्यों दे रखी है। वहीं उन्होंने मेवात डीसी के पास जाकर, नूह डीसी के पास जाकर ये अपील की कि इस तरह के लोगों को तुरंत पकड़ा जाए और इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए और साथ ही उन लोगों को वापस दिया जाए जिन्हें ये पकड़ कर और घसीट कर ले गए। उसके बाद इतना इनकी बोलने की देरी थी और जैसे ही ये वीडियो सोशल मीडिया पर आया उसके बाद अब गुरुग्राम डीसी के पास पहुंचे जहां पर बजरंग दल, गौ रक्षक दल के लोग पहुंचे और उन्होंने साफ कहा कि इस तरह के लोग जो खुद को मेवाती बताते हैं और समाज में गौ तस्करी को बढ़ावा देते हैं, इन्हें हम बिल्कुल माफ़ नहीं करेंगे। और वहीं उन्होंने ये भी कहा कि ये जो लोग गौ तस्करी करते हैं, अभी तो हम सिर्फ मेवात में गए हैं, परंतु अगर इस तरह के लोग और मिले तो हम एक एक को घर से निकाल कर और police को दें, परंतु गौ तस्करी को हम बिल्कुल माफ़ नहीं करेंगे, क्योंकि गौ को हम माता कहते हैं और हमारे माता के खिलाफ कोई इस तरह की हरकत करे वो हमसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं। इतना ही नहीं, यहाँ पर कई लोग मौजूद रहे गौ रक्षक दल से, जहाँ बात करी जाए मोनू मानेसर भी वहाँ मौजूद थे, वहीं गौरव बजरंग दल से मौजूद थे और अन्य बजरंग दल के जो अध्यक्ष हैं और लोग गौरक्षक दल के वहाँ मौजूद रहे। और उन्होंने आज गुरुग्राम डीसी को इस विषय पर ज्ञापन सौंपा, इन लोगों के खिलाफ तुरंत से तुरंत कार्रवाई की जाए ताकि अमन शांति बरकरार रहे गुरुग्राम के अंदर। वहीं व्यापार बंद करने की भी बात की गई कि मेवात की तरफ से जो भी लोग आते हैं इनको बंद किया जाए, इनका व्यापार गुरुग्राम में ही नहीं पूरे देश में बंद किया जाए, क्योंकि ये लोग आते हैं, जो कबाड़ी वाले हैं वो आते हैं और इस तरह की धमकी दे के जाते हैं कि अभी तो तुम रह लो इस घर में, कुछ दिनों बाद हमें ही रहना है। इस तरह के लोगों से बचाने के लिए उन्होंने कहा कि मेवात में हो रहे अगर किसी भी हिंदू के ऊपर अत्याचार हुआ तो हम माफ़ नहीं करेंगे, क्योंकि उन्होंने जिस तरह की बातें की हैं और जिस तरह के भाषण दिए हैं वहाँ के खुद के विधायक ने, उसके बाद वहाँ के जो हिंदू हैं हमें उनके लिए सुरक्षा चाहिए, उनकी सुरक्षा की गारंटी चाहिए, इसीलिए आज ये गुरुग्राम डीसी पहुँचे। आइए दिखा दें कि क्या क्या और उन्होंने इसके अंदर कहा।
के सम्मान में, हर हिंदू मैदान में, माता के सम्मान में, हर हिंदू मैदान में, जयकारा वीर बजरंगी।
गौ हत्या बंद करो, बंद करो, बंद करो, गौ हत्या बंद करो, बंद करो, बंद करो, गौ हत्या बंद करो, बंद करो, बंद करो। भारत माता की जय, भारत माता की जय।
देखिए जी, <clears throat> सन 2014 में भाजपा की सरकार आई और 2015 में माननीय <clears throat> मुख्यमंत्री <clears throat> Manohar Lal Khattar जी ने गोहत्या निरोधी कानून बनाया, जिसमें गोहत्या पे 10 साल की सजा है और 1 लाख रुपए का जुर्माना है। वो <clears throat> video जो आ रहे हैं उसमें कहा जा रहा है कि पहाड़ के इस तरफ आके दिखाओ, तो मैं उन्हें बता देना चाहता हूं कि सबसे पहले तो मेवात भारत के अंदर है और haryana का हिस्सा है। यहाँ पे haryana का संविधान चलता है, ना कि उनका कोई शरिया या पर्सनल कानून चलता है जो वो धमकी दे रहे हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी ने गोरक्षा टीम का गठन किया हुआ है, काउ टास्क फोर्स का गठन किया हुआ है जो police के साथ जाती है। रही बात कि वो police को कह रहे हैं कि केवल police आ सकती है, गोरक्षक नहीं आ सकते। एक बात बताइए, police की गाड़ियां आए दिन मेवात के अंदर जलाई जाती हैं, police वालों को तो कुछ समझा ही नहीं जाता। अगर वहाँ पे स्थिति कंट्रोल करनी होती है तो सीधी फोर्स उतारनी पड़ती है।
तो ये जो जा रहे हैं संविधान की सहायता के लिए जा रहे हैं, प्रशासन की सहायता के लिए जा रहे हैं, कोई भी ऐसा गैरकानूनी काम नहीं करते। प्रत्येक जो भी गोकशी होती है, खुली वीडियो में दिखाई जा रही है कि वहाँ पे गाय माता का कत्ल किया गया है। वो इस तरह का आरोप लगा रहे हैं कि हमारी माँ बहनों को गाली दी गई है, ये सरासर झूठ है। हमारी गौ माता पूरे हिंदू समाज जिसे माता मानता है उसके टुकड़े कर दिए जाते हैं, उनको हमारी भावनाओं की चिंता नहीं है। और रही बात जो भी विधायक है वहाँ पे जो गौ तस्करों का समर्थन कर रहे हैं और गोरक्षकों के ऊपर उंगली उठा रहे हैं, उन्हें सोचना चाहिए कि मेवात में जो अशिक्षा है, जो बेरोजगारी है, जो स्वास्थ्य सेवाओं का अभाव है, जो जनसंख्या की समस्या है, जो वहाँ पे लोगों के पास आर्थिक स्तर बिल्कुल गिरा हुआ है, चोरी हो रही है, डकैती हो रही है, उसको वो हटाएं और वहाँ के विकास के बारे में सोचें। और वो मुख्य धारा में आने के साथ हो सकता है। गुड़गांव से सटा हुआ मेवात है, उसकी तरक्की जब ही हो सकती है जब गुड़गांव और वो पहाड़ के परे और पहाड़ के इधर वाली बात ना करें। यहाँ के सामंजस्य के बिना वहाँ रोटी भी नहीं बनेगी, इस बात को ध्यान रखा जाए।
गौरक्षक तो गौरक्षक ही रहेंगे, बजरंग दल वाले बजरंग दल वाले रहेंगे। उनको मैं सीधा चेतावनी दे रहा हूँ कि वो गो हत्या बंद करना बिल्कुल छोड़ दे। गो हत्या बंद नहीं होगी तो हमें जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, और गो हत्या हुई तो वैसे ही गाय को पकड़ा जाएगा और ऐसे ही गो हत्यारों को पकड़ा जाएगा police के सहयोग से।
देखिए, वापिस छोड़ने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता। जो गाय को काटेगा उसे इसी प्रकार से घर के अंदर से खींच के बाहर निकाला जाएगा। और ये खुली चेतावनी उन लोगों को जो वहाँ का विधायक मामन खान कहता है कि हम मेवात के अंदर किसी बजरंग दल के या गोरक्षक दल के किसी कार्यकर्ता घुसने नहीं देंगे। हम मेवात की छोड़िए हर उस कमरे में घुस के गौ काटने वाले को निकाल के लाएंगे। जो गाय काटेगा वो इसी प्रकार से घसीटा जाएगा।
सर्वप्रथम आपको बता दूं कि जो गौरक्षक है वो प्रशासन की मदद के लिए है, ना कि उन्होंने अपने हाथ में कानून ले रखा है। जब हमारे कोई कार्यकर्ता अगर कोई सच्ची स्टेटमेंट भी देते हैं तो उनकी वीडियो वायरल करके उनके खिलाफ मुकदमे दर्ज कर दिए जाते हैं। और जो दूसरे समुदाय के लोग हैं वो खुल्लम खुल्ला चैलेंज देते हैं। और यहाँ तक कि मेवात की स्थिति तो बिगड़ी रही है। मैं गुड़गांव की स्थिति बता दूं, जो ये कबाड़ी जाते हैं गलियों में, ये खुद कहते हैं कि कुछ दिनों के लिए तुम मकान में रह लो, बाकी आगे हमने रहना है। हमारी ये मांग है उपायुक्त महोदय से कि इनके खिलाफ तुरंत प्रभाव से कार्रवाई की जाए और इन शरारती तत्वों का इलाज करना बहुत जरूरी है। अगर आज हमने इन पर प्रतिबंध नहीं लगाया, आगे इन्हें और आगे ये इस प्रकार की शरारतें करते रहेंगे। जो मामन खान कोई विधायक है, ऐसा नाम सुना है, उसने कोई स्टेटमेंट दी है अब भाई ये मेवात खाली करा देंगे। मेवात में जो अल्पसंख्यक हिंदू रहते हैं वो अपने आप को अकेला ना समझे, हम दृढ़ता से उनके साथ खड़े हुए हैं। अगर उनके ऊपर कोई खरोंच भी आई, हम वहां पर तैयार मिलेंगे। और जो भी कार्य हो, हमारी haryana सर्वप्रथम तो haryana सरकार से मांग है कि इन शरारती तत्वों पर प्रतिबंध लगाया जाए, इनके खिलाफ कार्रवाई करके जेल में डाला जाए। कल की बात है कि हमारे कुछ गौरक्षक दल के जो कार्यकर्ता हैं उनके खिलाफ बेनामी एक FIR launch कराई है, जो कि सरासर गलत है। ये उनके प्रोपगंडे हैं। उन्होंने खुद ही अपनी स्कॉर्पियो को गाड़ी मंगवाई, उसमें किसी को डलवाया और अनजान के खिलाफ एक FIR launch करा दी, जबकि उनकी शरारती खुद है। उन्होंने खुद ये कार्य करके और ये झूठा मुकदमा इनके खिलाफ कराया है। ऐसे झूठे मुकदमे इनके खिलाफ ना हो और जो हमारे गौरक्षा दल के बच्चे हैं उनको सुरक्षा प्रदान की जाए। जो हमारे गौरक्षा दल कार्यकर्ता है उनको सरासर सरेआम धमकी मिलती है, उनको प्रशासन सिक्योरिटी दे ताकि उनके ऊपर कोई किसी प्रकार की ऐसी कोई मिसहैपनिंग ना हो।
देखिए, गुरुग्राम नहीं पूरा भारत, हम सभ्यता हमारी संस्कृति है, ये अतिथि देवो भव है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है हम जिसको गौ माता कहते हैं उसको कोई काटेगा। गौ माता, अगर कोई हमारी माता की तरफ आंख उठा के देखेगा तो घर से निकालने की बात कर रहे हैं। कौन है वो, किसको निकाला है? आप ये भी तो पता करिए ना, प्रशासन पता करे, आप पता करो ना किसको निकाला है। गो तस्करों को निकाला गया है और कोई गलत नहीं है। और इस तरह की ये जो कह रहे हैं कि वीडियो बना के कि क्या ये मेवात, क्या हो गया मेवात, मेवात हमारा अंग है, वो भूल रहे हैं। उनके पूर्वज भी हिंदू थे, वो कन्वर्टेड हैं, वो समझ लें या तो समझ लें, नहीं उसको समझाया जाएगा। देखिए, पूर्ण रूप से उनके साथ हैं, वो शरारती तत्व हैं। गो तस्करी में पीछे 6 महीने पहले मोनू मानेसर और पूरी टीम ने गो तस्करों को पकड़वाया, प्रशासन police के हवाले किया, चोटें आई, क्या वो गलत थी? हॉस्पिटलों में वो जिंदगी और मौत के बीच लड़ रहे थे, क्या वो गलत था? रोजाना गो तस्करी करी जाती, क्या वो गलत है? क्यों नहीं बोलते उसके खिलाफ मामन खान? बोलना चाहिए ना उनको, बोले ना कि वो ये कहे ना कि हम गो तस्करों को बंद करेंगे, नहीं होने देंगे गो तस्करी, हम तुम्हारे साथ हैं, भाईचारे और अमन की बात करते हैं, वो करें ना, हम उनके साथ हैं। अरे बात तो करे, कुछ करके तो दिखाएं, बातें करने से कुछ नहीं होता, रिजल्ट चाहिए। रिजल्ट तब आएगा तब उनके विचार बदलेंगे, विचार बदलेंगे तो भाईचारा भी कायम रहेगा। लेकिन हम एक डॉक्टर APJ Abdul Kalam को मानते हैं, उनको प्रणाम करते हैं, लेकिन गो तस्करों को उनको यही जवाब दिया जाएगा, वो या तो बंद कर दें गो तस्करी या अपने हिसाब से रहें, हमें कोई तकलीफ नहीं है। लेकिन अगर इस तरह से गौ माता को काटा जाएगा वो बर्दाश्त नहीं करेगा, ना बजरंग दल करेगा, ना गोरक्षक करेगा, ना पूरा हिंदू समाज करेगा। ये उसको ध्यान में रखना चाहिए।
तो जैसा कि आपने सुना कि किस तरह से अब जो मेवात में बवाल शुरू हुआ वो गुरुग्राम तक पहुंच चुका है, यानी कि गौ रक्षा और गौ तस्करी के ऊपर जो बवाल है वो अब बरकरार है। अब देखना ये है कि मामला कितनी दूर तक जाता है और इसी तरह की खबरों के लिए गुरुग्राम की आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। आप देख रहे हैं the Hind warrior news. धन्यवाद।
हम बजरंग दल के चीते हैं, अपने दम पे जीते हैं। गो हत्या बंद करो, बंद करो, बंद करो, गो हत्या बंद।